कुलदीप जी, बीजेपी की तैयारी तो मुकम्मल है, ये तो कॉन्फिडेंट है, जितनी रणनीति अभी तक बनाई सारी रणनीति सफल हो रही है। आप लोगों की तैयारी क्या है? आपके मुद्दे तो सबके सामने हैं, सटीक मुद्दे आपने चयन किए हैं, लेकिन क्या होगा सीट शेयरिंग का फॉर्मूला, ये कब तय करेंगे?
प्राची जी मेरी आवाज आ रही है क्या?
जी जी आ रही है।
हाँ प्राची जी देखिए, सीट शेयरिंग का क्या रहेगा, अभी तो इंडिया गठबंधन की मीटिंग आगे चलेंगी, जो भी उसमें तय होगा, जो भी शीर्ष तय करेगा उस पर आगे बढ़ेंगे। लेकिन आज इंडिया गठबंधन पूरी मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है और यही बौखलाहट भारतीय जनता पार्टी और प्रेम शुक्ला जी की है कि इंडिया गठबंधन में जो सारी पार्टियां हैं, सारे दल हैं, वो किस एजेंडे को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। आज वो एजेंडा जो देश के सामने खड़ा हुआ है, सबसे बड़ा एजेंडा इस देश की बेरोजगारी का एजेंडा, देश की महंगाई का एजेंडा। और मैं भी आज एक रिपोर्ट पढ़ रहा था आईएमएफ की कि उसके अंदर किस प्रकार से दो उन्नीस सौ सैंतालीस से 2014 तक जो भारत के ऊपर कर्ज था वो 50 लाख करोड़ रुपए था, और आज 2014 से 2023 तक में मोदी जी ने जब भारत में बहुत विकास कर दिया, उसके बाद ये कर्ज बढ़कर हो गया दो लाख पांच हजार रुपए, पा-, पांच, दो सौ पांच लाख करोड़ रुपए हो गया। मतलब 155 लाख करोड़ रुपए अतिरिक्त कर्ज इस सरकार ने ले लिया और सबको महंगाई में झोंक दिया, सब कुछ बेच दिया, पीएसयू बेच दिया, सेल बेच दिया, रेल बेच दिया, जमीनें बेच दी, सब कुछ बेच दिया।
हम्म।
और बेचने के बाद भी कर्ज में इतना बड़ा इजाफा हो गया। तो किस बात का विकास हुआ है? कौन सा मॉडल भारतीय जनता पार्टी लेके जा रही है? बेरोजगार युवा सड़कों पे घूम रहा है। आज उस मुद्दे को लेकर इंडिया गठबंधन आगे बढ़ रहा है और दूसरी तरफ जिस तानाशाही के साथ ये केंद्र में बैठी हुई मोदी सरकार आगे बढ़ रही है कि विपक्ष को खत्म करना चाहती है, उसका गला दबाना चाहती है, उनके सांसदों को सस्पेंड करके एक सौ, मतलब इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है सस्पेंड कर दिया।
हाँ कुलदीप जी, मैं यही तो कह रही हूं कि आपके मुद्दे तो पूरे देश के सामने आ गए, आप जो मुद्दे लेकर चल रहे हैं वो जनता के मुद्दे हैं, जनता के जन सरोकार के मुद्दे हैं। आपकी चार बैठकें हो गई, चुनाव एकदम नजदीक आ गया, सीट शेयरिंग को लेकर हर एक नेता का अपना अलग फॉर्मूला है, तो कैसे लड़िएगा ये तो बताइएगा ना देश को।
देखिए मेरी, मैं वही आपसे कह रहा हूँ प्राची जी, अभी जो बैठक हुई थी उसमें कुछ चर्चाएं हुई, आगे जो बैठक होगी उसमें सीट शेयरिंग की चर्चा भी होगी, सब चर्चा होगी। लेकिन सबसे बड़ी महत्वपूर्ण चर्चा ये है कि आज इस देश के लोकतंत्र को, संविधान को बचाना है ऐसे लोगों से जो देश के लोकतंत्र को, इस देश के संविधान को, इस संसद को खत्म करना चाहते हैं।
हम्म। बिल्कुल बचाइए, मिलकर साथ भी लड़िए, आपकी एकता भी नजर आ रही है, लेकिन आपके नेताओं के बयान भी हैं।
और हम इस देश में
कुलदीप जी, कोई तेईस सीट क्लेम कर रहा है, कोई पंजाब में तेरह सीटें क्लेम कर रहा है, ये आपके लिए कितनी बड़ी चुनौती है, इस पर चर्चा करूं। प्रेम शुक्ला जी आपको जवाब देना चाह रहे हैं।
हर, हर पार्टी का अपना वर्चस्व है हर राज्य में,
प्रेम शुक्ला जी, ठीक।
देखिए प्राची जी, मैंने तो इंडी अलायंस का नाम भी नहीं लिया।
और उसी को लेकर वो आगे बढ़ेंगे।
प्राची जी, मैंने इंडी अलायंस का जिक्र भी नहीं किया मेरे वक्तव्य में। उसके बाद भी कुलदीप कुमार पता नहीं कहां से मेरी बौखलाहट तलाशने लगे। दरअसल बौखलाए हुए ये हैं कि श्रीमान अरविंद केजरीवाल पंजाब में जाकर कहते हैं कि हम एक सीट भी जो है कांग्रेस को नहीं देंगे। वहां से अमरिंदर सिंह, उनके जो प्रदेश अध्यक्ष हैं कांग्रेस के, राजा वारिंग, वो कहते हैं हम एक सीट जो है आपको नहीं देंगे। बौखलाहट और टकराहट जो है आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच में है। लेकिन जो है ये मैंने जब इनका नाम भी नहीं लिया तब भी पता नहीं इनको कहां से इल्म हो गया।
मुद्दा
अब जहां तक रही भारत की भारत की अर्थव्यवस्था की बात, तो भारत की अर्थव्यवस्था दसवें क्रमांक से पांचवें क्रमांक पर आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आई है।
जवाब दीजिए ना, हम तरह से
देखिए, मैं बीच में नहीं बोल रहा था, ये अभद्रता ना करें भाई, आराम से थोड़ा धैर्य रख लें, आपको भी समय दे देंगी प्राची जी।
हम अपने अलायंस को अपने घर के इसको हम शेयरिंग कर लेंगे।
उसी तरह से जो है भारत भारत जो है सिक्स परसेंट ग्रोथ रेट अगले पांच वर्ष भी रहेगा।
महंगाई के मुद्दे बात
अच्छा, एक सेकंड कुलदीप जी, एक एक करके बात करते हैं, लेकिन प्रेम शुक्ला जी इस बात से तो इनकार नहीं कर सकते ना कि जो मुद्दे समाजवादी पार्टी, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी या मिलकर जितने भी दल तय कर रहे हैं वो मुद्दे तो देश में है ना, आप इन मुद्दों को तो नहीं नकार सकते हैं ना, और जो हो रहा है उसे भी नहीं नकार सकते।
ये इन भाई ये क्या है प्राची जी, ये बीच में क्या है, क्यों भी जी हाँ है ना, मैं उसी का उत्तर देना चाह रहा हूं, लेकिन मेरे बीच में लगातार बोले जा रहे हैं वो, मैं उसी का उत्तर दे रहा हूं।
हम्म
अब आपने महंगाई बेरोजगारी दो बातें की, आप देखिए एनएसएसओ का 2019 का आंकड़ा है कि लिबरलाइजेशन उन्नीस सौ इक्यानवे से लेके 2013 के बीच में इस देश में ऑर्गेनाइज सेक्टर में कुल रोजगार का सृजन हुआ 6.1 करोड़ और बाकी जो है 90% अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हुआ।
हम्म हम्म
इसी साल, अभी इसी साल का 2020 से 2023 तक का ईपीएफओ का आंकड़ा है कि चार लाख नब्बे हजार, चार करोड़ नब्बे लाख लोगों को जो है ईपीएफओ अकाउंट नए क्रिएट हुए, यानी पांच, लगभग पांच करोड़ लोगों को ऑर्गेनाइज सेक्टर में तीन वर्षों में नौकरियां मिली।
ठीक,
जो नौकरियां ये 16 वर्षों के कार्यकाल में 22 वर्षों तक नहीं दे पाए। 16 वर्षों का 22 वर्षों में से 16 वर्ष का कार्यकाल कांग्रेस का था, उनके साथी दलों
हम्म
ठीक है प्रेम जी,
का था, उससे
नहीं, लेकिन प्रेम शुक्ला
के पास
अधिक रोजगार जो है तीन वर्षों में आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में दिया गया।
जी, हाँ ठीक है प्रेम शुक्ला जी, लेकिन कंपैरिजन में सरकार नहीं चलती है ना।
इसी तरह से महंगाई 2004 से 14 के बीच में इन्फ्लेशन रेट जो है, नहीं उसी पर मैं बात कर रहा हूं प्राची जी, मुझे मुझे बोलने का अवसर तो देंगी आप?
महंगाई ने कितना लोगों को रुलाया, कितना परेशान किया, ये भी सबने देखा ना। महंगाई का मुद्दा कितना बड़ा मुद्दा रहा प्रेम शुक्ला जी। मैं दे रही हूँ ना प्रेम शुक्ला जी, भरपूर मौका दिया है आपको, आपके बाकी भी साथी हैं उनको चर्चा में ले आती हूँ।
प्राची जी मुझे बोलने का अवसर तो देंगी, महंगाई पे मैं बात, बात तो रख लूं। नहीं, मुझे महंगाई का आपका प्रश्न है उस पर उत्तर ही नहीं देने दे रही हैं आप।
आपने कहा, अरे बिल्कुल देने दे रही हूँ, आपने बताया, आपने बेरोजगारी पर बताया, बोलिए जल्दी से कंप्लीट करिए फिर बाकी मेहमान भी।
महंगाई पर मेरा बात तो आ जाने दीजिए। हाँ तो कृपा करके मुझे दस सेकंड दे दीजिए। हाँ मैं महंगाई पे ही बता रहा हूं।
हाँ
देखिए दस फीसदी जो है इन्फ्लेशन रेट 2004 से 14 के बीच में रहा, जब विश्व में इन्फ्लेशन रेट एवरेज चार फीसदी था। आज विश्व में अमेरिका इन्फ्लेशन रेट से परेशान है, ब्रिटेन इन्फ्लेशन रेट से परेशान है, यूरोप परेशान है, चाइना परेशान है, तब भी कोविड की महामारी के बावजूद एवरेज इन्फ्लेशन रेट पिछले दस वर्षों में पांच फीसदी है।
हम्म ठीक,
तो इन्होंने तो हमसे दोगुनी महंगाई कर रखी थी।
अनुराग भदौरिया जी।